नमस्कार दोस्तों, आज यानी 27 January 2017 का हमारा प्रीलिम फोकस News Discussion है, उसमें से देख लेते हैं कौन कौन सी न्यूज़ इंपॉर्टेंट है। फ्रंट पेज पे एक न्यूज़ इंपॉर्टेंट है ईपीएफओ से रिलेटेड। ईपीएफओ एक नया रूल लाने जा रही है। सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं ईपीएफओ है क्या, यूपीएससी में प्रीलिम में इसका क्वेश्चन आ सकता है। देखिए जो ईपीएफओ है, एम्प्लॉई प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज इसको एडवाइस करती है, जबकि सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज जो है एक स्टैचुरी बॉडी है और 1952 में एक एक्ट बनाया गया था, employees provident fund and miscellaneous provision act 1952। इसके अंतर्गत ये बनाई गई थी सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज, एक स्टैचुरी बॉडी बनाई गई थी और उस बॉडी को एडवाइस करती है ईपीएफओ। ईपीएफओ का एग्जाम भी होता है, आपको पता होगा, यूपीएससी इसका एग्जाम कंडक्ट करती है ईपीएफओ के लिए। तो अब इन्होंने क्या रूल निकाला है, प्रोविडेंट फंड आपको पता है जो भविष्य के लिए निधि इकट्ठा करती है गवर्नमेंट, ताकि भविष्य में किसी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो, थोड़ा बहुत पैसा हमारे से, हमारी गवर्नमेंट सैलरीज और आजकल तो प्राइवेट सैलरीज भी है, वहाँ से निकाल लेती है ताकि भविष्य में इकट्ठा करके उन जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको वापस दिया जा सके। अभी क्या रूल है, अभी ये रूल है देखिए, जिनकी सर्विस पाँच साल की पूरी हो गई है और जो अपना पीवी जो प्रोविडेंट फंड है वो कटवा रहे हैं, तो उनके लिए अभी क्या है, पाँच साल के बाद में वो अपनी छत्तीस महीने की सैलरी निकलवा सकते हैं पी पी एफ अकाउंट से। किस लिए? कंस्ट्रक्शन के लिए, अगर किसी चीज़ का फ्लैट का कंस्ट्रक्शन अगर वो करना चाहते हैं। इसके अलावा पाँच साल की सर्विस पूरी होने के बाद में वो चौबीस महीने का सैलरी निकलवा सकते हैं नया लैंड परचेज करने के लिए। तो आप ये याद मत रखिए, बस एक कहानी समझने के लिए, जो इंपॉर्टेंट है वो सिर्फ यही है, ईपीएफओ है क्या। तो अब क्या कर रहे हैं, ये कहते हैं कि अब देखिए बहुत दिक्कत आती है लोगों को कोई नया फ्लैट वगैरह खरीदने के लिए, तो अब एक नया रूल लाने की सोच रहे हैं। ये ये सोच रहे हैं कि अब तीन साल की सर्विस पूरी होने के बाद में एक कॉर्पोरेट सोसाइटी बना दी जाए। अगर दस या दस से ज़्यादा एम्प्लॉइज कॉर्पोरेट सोसाइटी बनाते हैं घर बनाने के लिए, तो वो अपना पैसा निकलवा सकते हैं तीन साल की सर्विस के बाद में। तो बस ये फैक्ट्स याद रखने की आवश्यकता है नहीं, क्योंकि ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट्स ये है नहीं। और उसके अलावा बस यही है कि दो तीन और जो इन्होंने चेंज किए कि पहले जो एक जो ये ईपीएफओ कहती थी उसी नेशनल हाउसिंग एजेंसी से इनको घर बनवाना या फिर उसी का यूज़ करते हुए घर बनवाना पड़ता था या फिर वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती थी। अब अपने हिसाब से जो एम्प्लॉयज़ हैं पैसा निकलवा रहे हैं वो घर को बना सकते हैं अपने पसंद के नेशनल हाउसिंग एजेंसी के अनुसार। तो ये आर्टिकल था। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें यही है कि ईपीएफओ है क्या, प्रीलिम में जिसका क्वेश्चन बनता है। आगे देखिए, जो animal welfare board of India है, तमिलनाडु में आपको पता होगा जलीकट्टू पर सरकार अध्यादेश लेकर आई और बाद में तमिलनाडु गवर्नमेंट ने उसको असेंबली में कानून बनाकर उसमें चेंज भी कर दिया जो कानून था जलीकट्टू पर, यानी प्रिवेंशन ऑफ क्रुएल्टीज एक्ट में। अब देखिए उस बात का जैसे ही सरकार ने वो कानून बनाया, animal welfare board of India है, उसने सरकार ने सरकार सुप्रीम कोर्ट के पास में एक पिटीशन फाइल करी कि जो सरकार कर रही है वो गलत कर रही है। लेकिन पिटीशन फाइल करने के बाद में ही 24 घंटे के अंदर अंदर उन्होंने अपनी पिटीशन वापस भी ले ली। वापस करने की बात कही, मतलब लेटर लिखा है वकील को कि हम अभी नहीं फाइल कर रहे, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से परमिशन लेने के बाद में फाइल करेंगे। तो द हिंदू की यही न्यूज़ है कि न्यूज़ कहती है कि कहीं ना कहीं मतलब साफ साफ इनको किसी ने कहा ही होगा सरकार की तरफ से कि आप क्यों पिटिशन फाइल कर रहे हो, पहले से जो स्थिति है तमिलनाडु के अंदर में नाजुक है। तो हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है इस न्यूज़ में, हमारे लिए animal welfare of board of India ये इंपॉर्टेंट है। पहले भी हमने डिस्कस किया revision time. Animal welfare board of India को इस्टेब्लिश किया गया था 1962 में। Section 4 prevention of cruelties to animal act 1960 के तहत में इसे बनाया गया था animal welfare board of India को। देखिए दिखने में आसान फैक्ट लग रहा है, क्वेश्चन आएगा इसी तरह से आएगा। यूपीएससी यूँ पूछ लेगी animal welfare board of India was established under environment protection act 1986। नहीं, ये बनाया गया था prevention of cruelties to animals act 1960 के तहत बनाया गया था इसे। और ऑटोनोमस बॉडी है एक तरह की, दो तीन चीज़ें याद करनी है। एक ऑटोनोमस बॉडी है, एक कौन से एक्ट के अंदर में आती है, और तीसरा कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आती है। पहले आती थी ये फूड एंड एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंदर में, 1990 से 1990 के बाद में ये शामिल हो गई है ministry of environment and forest. तो देखने से लग ही रहा है कि एनिमल वेलफेयर है तो एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट में ही होगा, तो ठीक है। तो ये तो तीन फैक्ट्स आपको याद करने हैं। अ, कौन सी बॉडी है, ऑटोनोमस बॉडी, कौन से एक्ट के अंदर, कौन सी मिनिस्ट्री, तीन फैक्ट याद करने हैं। सूरज कुंड मेला, आर्ट एंड कल्चर में इसका क्वेश्चन आ सकता है। सूरज कुंड मेला हरियाणा के फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट में हर साल बनाया जाता है 1 से 15 फरवरी के बीच में। और एक तरह से हैंडक्राफ्ट मेला है, काफ़ी जो फेमस डिजाइनर्स है, हैंड से, हाथ, हाथ से अपनी जो चीज़ें बनाते हैं, क्राफ्ट बनाते हैं, वो यहाँ पर एकजुट होते हैं और अपनी अपनी आर्ट का प्रदर्शन करते हैं। काफ़ी सारी एक्ट्स जैसे कि bamboo, iron, glass, textile, stone, पत्थर, ये सब जितने भी हैं उससे बनी ये आर्ट्स होती हैं। और हर साल एक नई थीम होती है, हर एक नए स्टेट की थीम इसमें शामिल की जाती है। तो इस बार एक नई थीम जो है वो है झारखंड। 31वां सूरज कुंड क्राफ्ट मेला अभी आयोजित किया जाएगा और जो थीम होगी उसके थीम स्टेट होगा वो होगा झारखंड। हर साल एक नया थीम स्टेट होता है, तो इस बार थीम स्टेट होगा झारखंड। आगे देखिए, यूक्रेन के फर्स्ट डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो हमारे देश की यात्रा पर आए हुए हैं और उन्होंने हमारी इंडिया की तारीफ करी है न्यूट्रलिटी मेंटेन करने के लिए यूक्रेन और रशिया के बीच में। तो एक तरह से देखिए वो कहते हैं कि हम इंडिया के जो आर्म्ड फोर्सेस हैं उनके मॉडर्नाइजेशन में हम सहयोग करेंगे। तो देखिए ये जो है, जो यूएसएसआर के टुकड़ों के बाद में रशिया ने लिगेसी ली थी यूएसएसआर की, यानी जो भी इनके न्यूक्लियर वेपन्स या फिर जो सब कुछ चीज़ें हैं वो रशिया के पास में आ गया था यूएसएसआर के बाद में। चूंकि यूएस, यूएसएसआर भी एक काफ़ी बड़ी मिलिट्री पावर था, तो यूक्रेन ने भी कुछ ऐसी कैपेबिलिटी है कि वो मिलिट्री के वेपन्स वगैरह बना सकते हैं। तो हम इनसे भी कोऑपरेट करते हैं यूक्रेन के साथ में। हमारी जैसे कुछ हमें हथियार वगैरह के कल पुर्जे खरीदने हो या फिर रॉ मटेरियल खरीदना हो हथियार बनाने के लिए, तो हम यूक्रेन से भी खरीदते हैं। अब ये आए हैं, उसके बाद में एक ग्लोबल पार्टनरशिप भी ये पार्टिसिपेट करेंगे इसमें। इस बार की जो ग्लोबल पार्टनरशिप समिट है वो विशाखापट्टनम में हो रहा है।
और जो ग्लोबल पार्टनरशिप समिट होता है वो देखिए हर साल आयोजित होता है इकोनॉमिक फ़ायदे के लिए। इस बार ये आंध्र प्रदेश में हो रहा है, सनराइज स्टेट इसे कहा जा रहा है। इस पर काफ़ी सारे जैसे विदेश के जो भी काफ़ी फॉरेन लीडर्स भी आते हैं, हमारे देश के जो बिजनेस लीडर्स हैं वो भी इसमें पार्टिसिपेशन करते हैं। तो इस बार ये हो रहा है विशाखापट्टनम में, आंध्र प्रदेश में। और यही बाद में आती है कि मिलिट्री हार्डवेयर जो है उसमें सहयोग करेगा या फिर मॉडर्नाइजेशन में सहयोग करेगा। जो एयरफोर्स है हमें उसको भी मॉडर्नाइज करने में जो यूक्रेन है वो सहायता प्रोवाइड करेगा। और उसके बाद में ये यूक्रेन कहता है कि अपना एक स्ट्रॉन्ग कंटिंजेंट भी भेजेगा एरो इंडिया बेंगलोर में। एरो इंडिया जो हमारे एयरफोर्स का जो एक तरह से एग्जीबिशन होता है वो उसमें इस बार जो बेंगलोर में होने जा रहा है 2017 का, उसमें भी एक स्ट्रॉन्ग कंटिंजेंट भेजेगा यूक्रेन। आगे देखिए, ये न्यूज़ कोई खास इंपॉर्टेंट तो नहीं, मेंस के लिए हो सकती है ये। अब देखिए, अब ऐसी संभावना व्यक्त की जा रही है कि जो रशिया है, रशिया के रिलेशंस ठीक हो सकते हैं यूएस के साथ में। तो चाइना को इस बात से दिक्कत होनी स्टार्ट हो गई है, क्योंकि चाइना और रशिया की दोस्ती जो है फिलहाल एक, एक, एक प्रकार से चरम पर है। तो बस उसी प्रकार से बात है। अब चाइना कहता है कि ठीक है भाई, तीनों मिलके दोस्ती कर लेते हैं। अगर तीनों मिलके दोस्ती करेंगे, यूएस, चाइना और रशिया, जो कि देखिए प्रैक्टिकल नहीं है, सिर्फ न्यूज़ है। तो देखिए ये कहते हैं तीनों मिलकर दोस्ती करेंगे तो पूरे वर्ल्ड में स्टेबिलिटी रहेगी, लड़ाई होगी नहीं, इस प्रकार की बातें हैं। और एक प्रकार से रशिया ने चाइना के जो डर है उसको भी शांत करने की कोशिश करी और कहा कि देखिए हमारी दोस्ती दुनिया के किसी भी देश के साथ में हो जाए, साफ साफ उनका इशारा यूएस की तरफ से था। अगर हमारी दोस्ती यूएस के साथ अच्छी हो भी गई तो हम चाइना के साथ दोस्ती नहीं तोड़ने वाले। ये बिल्कुल लेमैन टर्म्स में है, मतलब अगर वैसे आप टेक्निकल वर्ड्स इस्तेमाल करोगे तो इस तरह के वर्ड्स वो इस्तेमाल करेंगे। If we we three powers cooperate then we can establish the peace and stability in this world and there is enough scope for all these countries, we can cooperate in the world and can develop, we can enhance our economy also. तो इस तरह के टेक्निकल वर्ड्स समझाने के लिए अच्छे नहीं हैं, लिखने के लिए अच्छे हैं सिर्फ। आगे क्या है, <clears throat> आगे देखिए चाइना और रशिया, ये वही बात है, चाइना और रशिया के टाइज अभी बेस्ट पर हैं और पॉजिटिव इंटरेक्शन होएँगी काफ़ी ज़्यादा, और ये सारी बस ऐसे ही है, तीनों के बीच में पॉजिटिव इंटरेक्शन होगी तो वर्ल्ड में शांति आएगी। अगली जो एक बिजनेस पेज पे न्यूज़ है वो ये है कि इंडिया अपनी जो गोल्ड माइंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा <clears throat> अपने दोबारा जो पुरानी गोल्ड माइंस है उनको रिवाइव करने की कोशिश कर रहा है। हमारे पास देखिए कॉलोनियल ईरा की यानी अंग्रेजों ने काफ़ी गोल्ड माइंस वहाँ पे जो सोने की खदानें हैं वो इस्टाब्लिश करी थी ताकि सोना को पाने के लिए धरती के अंदर से। तो अब देखिए वर्ल्ड हम क्या है, इंडिया जो है सोने का सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर है। हमसे पहले सिर्फ चाइना का नंबर है, चाइना सबसे ज़्यादा गोल्ड इंपोर्ट करता है, उसके बाद में इंडिया का नंबर आता है। हम 30 बिलियन का गोल्ड इंपोर्ट करते हैं और सबसे बड़ा रीज़न है जो हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट जो बढ़ता है वो सोने के कारण बढ़ता है, क्योंकि सोने को बाहर से इंपोर्ट करते हैं तो खरीदने के लिए हमें फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है वो हमारा खाली हो जाता है, इससे बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस का भी खतरा पैदा हो जाता है। तो इसीलिए सोने को हम कम से कम इंपोर्ट करें। सुबह भी हमने डिस्कस किया था कि एक गोल्ड डिमोनेटाइजेशन स्कीम हम चला रहे हैं जिसमें जो है कि वो चलाई तो इसीलिए थी कि गोल्ड का इंपोर्ट कम हो और करंट अकाउंट डेफिसिट है वो भी कम हो, लेकिन वो सफल नहीं हो पाई किसी कारणों से, वो हमने सुबह डिस्कस किया था।
तो देखिए सोना इसलिए हमारे देश में वैल्यू है क्योंकि किसी को गिफ्ट देना हो या फिर इवन भगवान को भी जो चढ़ावा जाता है, आप तिरुपति का मंदिर देखिए या फिर जहाँ भी सोने का चढ़ावा सबसे ज़्यादा जाता है। और इंपोर्ट का बिल है हम कम कर सकते हैं अगर सोने की हम इसमें अगर नई खदानों जो पुरानी खदानें हैं उसको रिवाइव कर पाएँ तो। और अभी फ़िलहाल काम चल रहा है कोलार पे, ये याद रखिएगा कोलार। तो एक प्री का क्वेश्चन इस पर यह बनता है कि सोना कहाँ कहाँ पाया जाता है हमारे देश के अंदर में। तो आंसर है ज़मीन के नीचे सोने की लंका। इंडिया टीवी कहता है कि सोना पाया जाता है ज़मीन के नीचे। <laughs> तो आगे देखिए <clears throat> सही में इसका आंसर क्या होगा? देखिए इसका आंसर होगा कोलार में, धारवाड़ में, हसन में, राजपुर डिस्ट्रिक्ट में, और ये सारे जो है नाम देख लीजिएगा। ये लास्ट में जब आएंगे ना हम सारी इंडस्ट्रीज कौन कौन से जो मिनरल्स है कहाँ मिलते हैं एक बार देख लेंगे। तो सिमोगा में मिलता है, ऐसे तो आपको याद नहीं होंगे ये कहाँ कहाँ मिलता है, इतने सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं कैसे याद हो पाएंगे ये। तो मेन तो आपको छोटी मोटी लोकेशंस पता होनी चाहिए। सोन नदी है, सोन नदी का नाम सुना होगा आपने, सोना, सोन नदी में सोना मिलता है। सुबर्णरेखा रिवर का नाम सुना होगा, सुबर्णरेखा में भी सोना मिलता है। तो कुछ कुछ लोकेशंस काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, जैसे एक, एक डायमंड कहाँ मिलता है, डायमंड मिलता है पन्ना में, पन्ना में मिलता है, पन्ना है मध्य प्रदेश में। इस तरह की देवानंद की मूवी है, गाना भी है, हीरा की तमन्ना है पन्ना, पन्ना की तमन्ना है हीरा मुझे मिल जाए। तो इस प्रकार से लिंक बना के याद हो जाएंगी ये चीज़ें। बहुत भूख लगी है मुझे तो, चलिए जल्दी से डिस्कस करते हैं। जो <clears throat> अगली जो स्कीम है आज की है इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना। इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना जो है देखिए कौन सी मिनिस्ट्री द्वारा चलाई गई थी, ministry of women and child development के द्वारा ये चलाई गई थी। और इसमें क्या है, सबसे पहले तो ये याद रखिए जो 100% सेंट्रल स्पॉन्सर्ड ये स्कीम है। और बस ये पूछेंगे मिनिस्ट्री कौन सी, वुमेन एंड चाइल्ड मिनिस्ट्री। इसमें देखिए वो दिक्कत हो सकती है कई बार, इसमें सोशल एम्पावरमेंट मिनिस्ट्री या फिर हेल्थ डिपार्टमेंट भी आप गलत कर सकते हो, तो याद रखिएगा इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना चलाई जा रही है women and child development ministry के द्वारा, 100% सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है। चलो ये तो ठीक है। करते क्या है जो सबसे इंपॉर्टेंट है इस स्कीम में, करते तो देखिए ये है छः हज़ार रुपये देती है गवर्नमेंट। छः हज़ार रुपये किस लिए देती है, क्योंकि गवर्नमेंट कहती है कि देखिए आप मतलब अगर इंस्टीट्यूशनलाइज्ड डिलीवरीज वुमेन करवाती हैं तो, तो उनसे कुछ गरीब जो महिलाएं हैं जो काम करती हैं, मनरेगा के तहत काम कर रही है, तो उनकी वेजेस का लॉस हो जाएगा, क्योंकि वो अस्पताल में भर्ती हैं, बच्चे को जन्म देने के दौरान में कुछ दिनों का जो तनख्वाह है दिहाड़ी का लॉस हो जाएगा। तो इस मामले में ये कहते हैं कि छः हज़ार रुपये गवर्नमेंट आपको देगी, ठीक है, लेकिन दो कंडीशंस रख दी गवर्नमेंट ने। छः हज़ार रुपये क्यों देगी? गवर्नमेंट कहती है कि छः हज़ार रुपये हम आपको तब देंगे, एक तो आप हॉस्पिटल में अपने इंस्टीट्यूशनल मतलब हॉस्पिटल के अंदर में आके डिलीवरी होगी, उसके बाद में ये कहते हैं कि तब देंगे जब आप अपने बच्चे के जन्म के बाद में बच्चे की जांच करवाओगे कि वो स्वस्थ है कि नहीं है। दो बार आपको हॉस्पिटल के में आना पड़ेगा और हम आपको इंस्टॉलमेंट के तौर पे पैसे देंगे तीन तीन हज़ार रुपये करके। तो देखिए गवर्नमेंट कितनी स्मार्ट है। गवर्नमेंट ने छः हज़ार रुपये का लालच देके, मतलब लालच नहीं कह सकते इसे, एक तरह से गरीब लोगों के लिए है, मतलब अच्छा वर्ड नहीं है, मतलब छः हज़ार रुपये देके गवर्नमेंट ने एक तीर से काफ़ी निशाने कर दिए। और देखिए ज़रूरत होती है, इसलिए मैं कह रहा था क्योंकि गरीब लोगों को ज़रूरत होती है इसकी, लालच तो बिल्कुल भी नहीं कह सकते, डिग्निफाइड वर्ड नहीं है, सुबह ही हमने डिस्कस किया था, तो फ्लो में कई बार मुंह से निकल जाता है। उसके बाद में देखिए गवर्नमेंट ने एक तीर से कितने निशाने किए? गवर्नमेंट ने सबसे पहले एक तो ये काम कर दिया कि हॉस्पिटल में इंस्टीट्यूशनलाइज्ड डिलीवरीज होंगी। अगर इंस्टीट्यूशनलाइज्ड डिलीवरीज हॉस्पिटल में अंदर होंगी तो क्या होगा? एक तो देखिए जो बच्चे या फिर जच्चे की मौत हो जा, मौत हो जाती है डिलीवरी के दौरान में, उसे यानी मैटरनल जो मैटरनिटी रेशियो और इन्फेंट मैटरनिटी रेशियो जो होती है, मैटरनल रेशियो, उसमें कमी की जा सकती है। दूसरा, उसके जन्म के बाद में भी अगर time time to time to time अगर बच्चे की जो चेकअप होता रहा तो उसमें देखिए उसमें भी इनको फ़ायदा हो जाएगा, सबको फ़ायदा होगा। मतलब अगर देखिए जनता स्वस्थ है तो सरकार को ही फ़ायदा है ना, हमारे पूरे देश को फ़ायदा है। तीसरा जो पॉइंट ये है कि इससे जो गरीब लोग हैं उनको वैसे भी छः हज़ार रुपये मिल जाएंगे ताकि वो जो गरीबी रेखा से बिल्कुल नीचे ना चला जाए। तो ये सारे फ़ायदे हैं देखिए। और उसके बाद में कल भी हमने एक स्कीम डिस्कस की थी, वो थी जो जननी सुरक्षा योजना। जननी सुरक्षा योजना में ये था कि सरकार पूरा जो खर्च है वो वहन करेगी। उसके बाद में देखिए क्या है, उसके बाद में ये मैप है, आज की हमारी मैपिंग है। मैपिंग में आज रशिया की तीन रिवर्स को हम डिस्कस करेंगे। एक तो ये है ओब, और जो ये क्या क्या नाम है ये, एक सेकंड <clears throat> एक सेकंड एक सेकंड इर्तिस, ओब और इर्तिस ये जो रिवर है, यहाँ पे देखिए ये पूरी की पूरी जो रिवर है करा यहाँ से कजाकिस्तान से निकलती है और ये जो है रिवर सिस्टम, ओब का रिवर सिस्टम जा रहा है ये करासी में। यहाँ पे देखिए कजाकिस्तान से निकलता है ये ओब रिवर, याद रखिएगा ओब रिवर। ये second largest second longest system है ये रशिया का। और निकलता कहाँ से है? चाइनीज मंगोलियन एरिया से निकलता है, एटलाई माउंटेन से, और उसके बाद में कजाकिस्तान में जाता है। निकलता यहाँ से है, चाइनीज मंगोलियन एरिया से, जो कि एटलाई माउंटेन्स में है, और उसके बाद में कजाकिस्तान में भी जाता है। उसके बाद में कजाकिस्तान के बाद में रशिया में एंटर करते हैं और फिर ये करासी में गिर जाते हैं। करासी कहाँ है? करासी यहाँ है, पूरी पिक्चर में देख लीजिए, करासी यहाँ है, ठीक है। उसके बाद में आता है हमारा लेक बैकल। जो लेक बैकल है एक रिफ्ट लेक है, जैसे टेक्टोनिक जो प्लेट्स होती है उसमें कई बार रिफ्ट आ जाता है प्लेट्स में, तो रिफ्ट के कारण में जो लेक बन जाती है उसको रिफ्ट लेक कह देते हैं। ये रशिया के अंदर में है और साइबेरिया उसके बीच में है ये, साउदर्न साइबेरिया और जो इरकुट्स्क ओब्लास्ट, ये इनके बीच में है। और लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक ये है, साफ पानी की सब साफ पानी की सबसे बड़ी झील इसे आप कह सकते हैं, largest fresh water lake volume के हिसाब से। तो यहाँ पे देख लीजिए लेक बैकल है कहाँ पे, ये देखिए ये है लेक बैकल, रशिया के अंदर में है ये, मंगोलिया से थोड़ा सा ऊपर। उसके बाद में क्या है, उसके बाद में देखिए दो और रिवर्स हैं, एक तो है अमूर अर्गन और दूसरा है लीना। यहाँ पे देख लेते हैं, ये ये तो है हमारी अमूर रिवर, और लीना कहाँ है? लीना ये रही, तो इनके बारे में थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। <clears throat> देखिए जो ये अमूर अर्गन जो रिवर सिस्टम है, ये चाइना और रशिया के बीच में बॉर्डर बनाता है। तो अगर क्वेश्चन आ जाए तो याद रखना ये। और जो लीना है, एक तरह से वो बिल्कुल तीन जो रिवर सिस्टम है उनसे अलग है, ये एक रिवर ही है, रिवर सिस्टम नहीं है, काफ़ी ज़्यादा ट्रिब्यूटरीज इनकी है नहीं, और वन ऑफ द लॉन्गेस्ट ये रिवर है, चार हज़ार चार सौ बहत्तर। तो याद क्या करना है, ये सारी चीज़ छोड़िए आप। सबसे पहले तो देखिए आपको <clears throat> एक चीज, एक तो ये फैक्ट याद रखना कि बाइकल जो है लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। दूसरा बस आप इनकी लोकेशन याद रख लेना, और कोई खास ज़्यादा याद करने की जरूरत नहीं है। अब ये याद मत रखना बहुत ज़्यादा, मतलब याद हो जाएगा डिस्कशन से तो वो ठीक बात है, लेकिन दिमाग पे बर्डन मत लेना कि याद करना है। जैसे ओब रिवर है, हमें याद हो ही गया आप डिस्कस करने से कि मंगोलिया चाइना रीजन से निकलती है, फिर कजाकिस्तान से जाती है, फिर यहाँ पे गिर जाती है कारासी में। अब बस थोड़ा आपको दिमाग में होना चाहिए कि तीन रिवर्स हैं रशिया के अंदर में है, और ज़्यादा दिमाग पे बर्डन लेने की जरूरत है नहीं, अपने आप बार बार डिस्कस करेंगे तो याद हो जाएगा। आगे है देखिए आईपीसीसी, जो हमारी इन्वायरमेंट का इंस्टीट्यूशन है। आईपीसीसी देखिए जो inter governmental panel on climate change है, आईपीसीसी के अंदर में आता है। अब आईपीसीसी के अंदर में ये आता है, <laughs> नो नो सॉरी सॉरी, आईपीसीसी तो खुद ही है ये, आईपीसीसी के अंदर नहीं आता। Inter governmental panel on climate change, कई बार दिमाग कहीं और होता है, बोल कुछ और रहे होते हैं हम। तो देखिए ये खुद ही आईपीसीसी है, inter governmental panel on climate change, ये है क्या? तो ये देखिए इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है। अगर यूपीएससी कुछ पूछ ले कि यूएन का ऑर्गन है या फिर एनजीओ है, नहीं, ये एक तरह की इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है। तो पहला क्वेश्चन तो यहाँ पे बन जाता है। दूसरा क्वेश्चन ये बन जाता है कि किन किन ने मिलकर इसे बनाया गया था। तो दो इंस्टीट्यूशंस ने इसको मिलकर बनाया था, वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और दूसरा है ये United Nation Environment Programme UNEP. तो देखिए इन दोनों ने मिलकर बनाया था और बाद में इसे यूएन की जनरल असेंबली ने भी इंडोर्स कर दिया था। <clears throat> 1988 में इसे बनाया गया था। ये करता क्या है? करता देखिए ये है, ये खुद से कोई रिसर्च नहीं करता। ये बात सबसे इंपॉर्टेंट याद रखना। आप जो तीसरा फैक्ट है, पहला ये इंटरगवर्नमेंटल है, दूसरा किसने बनाया था, तीसरा फैक्ट है ये खुद कुछ नहीं करता। सारे देश की जो बॉडीज हैं अपने अपने देश की रिपोर्ट इनको सौंपते हैं। तो ये आईपीसीसी एक तरह की जो साइंटिफिक बॉडीज है, साइंटिस्ट की एक बॉडी है, वो एनालाइज करती है डिफरेंट रिपोर्ट्स को जो दूसरे देशों द्वारा सौंपी गई है। तो ये काम है आईपीसीसी का। उसके बाद में आईपीसीसी जो अपनी रिपोर्ट देता है, हर बार जो अपनी रिपोर्ट जारी करता है, जैसे आईपीसीसी की चौथी रिपोर्ट जारी, पांचवी छठी रिपोर्ट जारी, तो उसके बाद में ये जो है यूएनएफसीसी, यूएनएफसीसी डिसीजन लेता है। यूएनएफसीसी हमने कल डिस्कस किया था, परसों डिस्कस किया था, क्या होता है यूएनएफसीसी। तो उसके बाद में आईपीसीसी की रिपोर्ट के बाद में यूएनएफसीसी डिसीजन लेते हैं अपने हिसाब से, क्या टारगेट्स होने चाहिए, किस बेस पे इनको टारगेट्स या एग्रीमेंट साइन करना चाहिए दूसरे देशों के साथ में। तो अब एक और बात ये आती है, यहाँ पे क्वेश्चन ये उठता है कि जो यूनाइटेड नेशन ये बनाया गया था, आईपीसीसी जो बनाया गया था यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा बनाया गया था, यूएनईपी, ये तो हमने डिस्कस कर लिया था मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जब हमने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन डिस्कस करी थी। तो अब इस पर नजर डाल लेते हैं कि ये यूएनईपी है वो आखिरकार है क्या। <clears throat> यूएनईपी को डिस्कस करने से पहले थोड़ा ये देख लेते हैं स्टॉकहोम कन्वेंशन क्या है। स्टॉकहोम कन्वेंशन देखिए ये है कि उन्नीस सौ बहत्तर तक तो ना कुछ था ही नहीं, मतलब इन्वायरमेंट से रिलेटेड कुछ दुनिया के देशों में आपस में चर्चा नहीं थी इतनी ज़्यादा। फिर दो तीन बुक्स निकल के आई, साइलेंट स्प्रिंग निकल के आई, और फर्टिलाइजर्स में जो ये थे पेस्टिसाइड्स की बात आई, और भी काफ़ी सारी ऐसे इन्वायरमेंट से रिलेटेड इशू डिस्कस करने आए, और लोगों ने अलग अलग एग्जाम्पल से इसे समझाया। कुछ लोगों ने जैसे ऐसे एग्जाम्पल दिया कि <clears throat> जो धरती है वो एक तरह से घास के मैदान की तरह है, तो घास के मैदान की तरह जितने ज़्यादा घोड़े आप इसमें ऐड करोगे तो बाकियों की कैपेसिटी घोड़ों की कम होती जाएगी और जो ये है डिप्लीट होता जाएगा पूरा रिसोर्स। तो सभी देश हैं वो घोड़ों की तरह बिहेव करते हैं, काउबॉय होते हैं ना घोड़े, वो सोचते हैं हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, तो पूरे धरती को एक तरह से वो अपने अपने देश की तरक्की कर रहे हैं, इससे पूरा का पूरा जो इन्वायरमेंट है सबको नुकसान पहुंच रहा है और इन्वायरमेंट नष्ट हो रहा है, ग्लोबल कॉमन्स हैं वो नष्ट हो रहे हैं, इस तरह की बात कही गई। तो पहली ये जो कन्वेंशन हुई थी वो स्टॉकहोम में हुई थी, स्वीडन में उन्नीस सौ बहत्तर में। उससे पहले तो देखिए क्या होता था, जो नए नए जो देश आज़ाद हुए ना, जैसे हमारा इंडिया का था, तो डेवलप्ड कंट्रीज हमारे इंडिया जैसे देशों को दोष देते थे, डेवलपिंग कंट्रीज को दोष देते थे और कहते थे कि आप लोग तो देखिए जो गोबर के उपले होते हैं उससे आप इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हो या फिर कोयले से करते हो, इसी से हमारा क्लाइमेट खराब हो रहा है। तो हमने उनको कहा, उस टाइम पर देखिए इंदिरा गांधी ने एक पूरा नैरेटिव चेंज कर दिया। इंदिरा गांधी ने डेवलप्ड कंट्रीज को कहा देखिए बात सुनिए, आपने अपनी तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के दौरान अपनी तरक्की कर ली, जब अब डेवलपिंग कंट्रीज की तरक्की की बारी आई है तो आप यूं कर रहे हो कि हम हम इन्वायरमेंट को खराब कर रहे हो। तो पूरा नैरेटिव चेंज करके रख दिया इंदिरा गांधी ने उस टाइम पे उन्नीस सौ बहत्तर की स्टॉकहोम कन्वेंशन में। तो बस इससे आपको याद हो जाएगा, इंदिरा गांधी से याद हो जाएगा, बाकी इंदिरा गांधी का यूज है नहीं <clears throat> यहाँ पे इस इन्वायरमेंट में कम से कम। और बनाया किसने था? <clears throat> और इन्होंने बनाया था, नाम क्या है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, क्या नाम है, किसने बनाया था। टारगेट्स थे इसमें 26 टारगेट्स इसमें अपनाए गए थे, जो बेसिक जो फोडर मटेरियल होता है फॉर्मेलिटी के लिए टारगेट्स नहीं लिख देते ऐसे कि ये करेंगे, नेचुरल रिसोर्सेज को कंजर्व करेंगे, अर्थ की कैपेसिटी को बढ़ाएंगे, वाइल्ड लाइफ को सुधारेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ाएंगे, ये बिल्कुल चिकनी चुपड़ी बातें। आगे क्या है, यूएनईपी अब डिस्कस करते हैं। अब देखिए यूएनईपी जो आया था वो एक तरह से यूएन की एजेंसी है और <clears throat> environment की एक्टिविटीज़ के लिए इसे बनाया गया था उन्नीस सौ बहत्तर की स्टॉकहोम कन्वेंशन के बाद में। और किसके द्वारा बनाया गया था, बंदे का नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, और बस ये याद रखिए यूएन का पार्ट है वो तो यहीं से पता लग रहा है। और उन्नीस सौ बहत्तर में बनी थी स्टॉकहोम कन्वेंशन के बाद में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है ये भी इंपॉर्टेंट है, इसका हेडक्वार्टर है कीनिया के अंदर में। तो ये यूएनईपी हो गया। तो उसके बाद में क्या आता है, उसके बाद में कुछ नहीं आता, खत्म हो गया हमारा। तो देखिए अगस्त के करंट अफेयर जो है हमारे वो मंडे से स्टार्ट करेंगे, एक दो दिन और जाइए, इतना दिन रुके हो तो मंडे से हम अगस्त के करंट अफेयर स्टार्ट कर देंगे। आज तो फ्राइडे हो ही गया। तो आज की डिस्कशन में बस इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.